नौबल शकस्ते दिड़ एपिसोड नमबर एटीन जवाद पिरी जान घर में डाखल होता हूँ घर में चाही अफसुर्दी की भाब किया था कि तभी उसे लाउंच में इंटर होते देखकर साइरा वेगम भाग कर उसे गड़ी लगी थी मां के गली लगने की देड़ थी कि उसके आँकों में नमी आई थी मगर बरवाख खुद को सम्हाल गया था अम्मी जी क्या हुआ खुद को कंपोस करता वो नहायत आश्तगी से गोया हुआ जवाद निमाज से ना चुपा आँसू रो ले मां के गली लगकर मिरी जान कुछ नहीं होगा उसकी पिशानी चुम्ती साइरा वेगम ने उसके सुरुक आँकों को देखते कहा मैं रो नहीं सकता अम्मी प्रक्टर सुभान ने मना किया है हकीकत थी वो रोना चाहता था मगर वो रो नहीं सकता था तब ही वो लब दबा गया जवादो अबन दुबटे के पेलों से आँके साफ करती सफिया बेगम ने उसे पकारत अपने पास बलाया अम्मा सफिया बेगम किस संथ परता वो मस्कराया था क्या कर लिया तूने ये सब उसे प्यार करती वो नम लहचे में बोली थी किसमत है दादी सुरुख रंग आखे नमी से बार बार धुनला रही थी जिनने वो ग्रासे दोतार कर बार बार साफ कर रहा था अबुजी को बताना नहीं चाहिए था आप लोगों को सफिया बेगम को देखता वो खबगी से कहता उनके आंसों साफ कर गया चाचो क्या हुआ आपको कुछ नहीं हुआ जबाते गले लगकर सबको रोते देकर आहाद ने पूचा जिस पर वो एक नज़र अनम भाबी को देखता बोला था जिन्होंने उसे होसला देना तो दूर की बात आज कोई तंस भी नहीं किया था जो जबातों काफी खिला था तेरी मा की बद्वाएं लग रही है अनम को देखता वो शोशा छोड़ गया अस्तग्फिर ल्ला तौबा तौबा मैंने कभी बद्वाएं नहीं दी खुद के कर्टू है दोनों कानों को हाथ लगाती अनम ने खुसे से कहा अब आई नहीं अपने असल में अनम भाबी की गाली का बुरा ना मानता वह था बद्वाएं बद्वाएं बिगार थी अनम ने उसके चेहरे पर दर्द के आसार तराशे थे मैं बिल्कुर ठीक हूँ दवा ले रहा हूँ सर्जिरी भी कर बालूँगा मगर इसके लिए मेरी एक शर्त है अगर अब बुजी मान जाते हैं तो ठीक है वरना फिर रहने देते हैं सर्जिरी को जितने दिने जिन्दकी के खुलकर जी लेता हूँ तोनों हाथ बलंद करता वो पुर्जोश लहजे में कहता सबको अपने अरादे से अगाह करिया था मैं जानता हूँ तेरी शर्त खबीज इनसान मैं निकल तेरी सुस्राइबालों को दावत पर बलाने का सोचा है उसे बात करूँगा तेरी निकाह के तक्रीब रखेंगे स्टडी रोम से निकलते शकीस साब नीऊ से देखते पीचे से आथ उसकी कमर पर थपर रसीत किया था अबुजी जरन करती कमर को हाथ मीचे ले जाकर सहलाता वो उन्हें देखकर मस्कुराया उसे कमर सहलाते देखकर शकीस साहाब ने खब उसकी कमर सहलाईए धिया अबुजी जरन करती कमर को हाथ पीछे ले जाकर सहलाता वो उन्हें देखकर मस्कुराया उसे कमर सहलाता देखकर शक्री सहाब ने खुद उसकी कमर सहलाई दिये अबो जी मेरी ये शर्ट नहीं है, खाहिश है, जिसने मैं शर्ट के तोर पर आपके सामने रखना चाहता हूँ शकीस आपक कमर सहलाता हूँ अपने दोनों हाथों के दर्मयान में लेता बोला और वहीं सब उनके सम्स मतवज़ होई थे कैसे खाहिश, मगार उससे देखते हो गोया हूए आपकी की शादी, अबो जी कल मेरे सुस्राल के साथ साथ आपकी की सुस्राद वालों को भी दावत दे दें उन्हें हैरस से अपनी सम्स तक्ति दे कर वो आईस्तिकी से बोला था जवाद के दिमाख पर असर हो गया हूरिया का कौन से सुस्राल भरा जवाद को देखती अन्हेरस से कैए उटी थी होने वाला सुस्राल अबो जी, अम्मी जी, दादी, आपी की शादी करना चाहता हूँ साइरा बिगम सफिया बिगम को देखता, वो अभी बोल रहा था कि तब ही जवाद से मिलने के लिए आती हुरिया और सपनी शादी का जिकर करते देखके परिशान हुई थी बस इतनी सी बात करेंगे ज़र शादी हुरिया की जरूर करेंगे पहले तुम सरजरी का बालो जवाद फिर शादी सहाब को खामुश देखते हमाद ने उजड़त में कहा पर मुझे शादी नहीं करनी लाजमें ताखिल होती, वो बरहमी से बोली थी तुमारी जिद बेफजूल है जवाद, मैं शादी नहीं करूंगी किसी से भी और तुमने कहा मेरे होने वाले सुस्राल क्या मतलब है देरा उससे से भी पड़ती हुदिया उसके सामने आई थी अबूजी लड़का बहुत अच्छा है, पढ़ा लिखा डॉक्टर है हुदिया की सुरुख आखों में गुसा देखकर नजर अंदास करता हुद शकीसा को गुटनों पर हाथ अक्ता नीचे और के पैरों में बैठा था मुझे शादी नहीं करनी, तुम सुन क्यों नहीं रहो जवाद आपी मुझे बात तो करने दे हुदिया को बार बार बीचे बोलते देखकर वो बरहम हुआ था कौन है लड़का नाम बताओ, हम कभी कल ही बुलाते हैं उसे जवाद को देखते शकीसाब में अपनी बढ़वास होती बेटी को देखते कहा और वही हुदिया ने बेयकीनी से नफी में सरहलाया था उसके अबू जी जो से कभी दोबार रुक्सक करने का सोचना तो दूर की बात किसी के मूँ से सुनना भी पसंदने ही करते थे आज वो मान गए थे, क्यों ना मानते आगर मनाने वाला उनके जिकर का टुकरा उनकी जान था जो बच्पन से अपनी हर बात मनवाने का आदी था जो आज तो आज उसके बात कैसे टारी जा सकती थी तब हुदिया ने जबाद को आज भरी नज़ों से देखा था जैसे कहना चाहा हो अब बस करे और वहीं वो मस्कुराती नज़ों से सदेखता उटका उसके सामने आया डॉक्टर एहसन शा नाम है लड़के का बुची हुरियकी नमाखों में देखता वो भवें उचकाता बोला जहां हैसन का नाम सुनका हुरियकी आंके बेयकीनी से भटी थी वहीं हमाद और हमदान ने भी हरानगी से अपने भाई को लेका जबके शकी साब को जवाद के दमागे दावाद उन पर अब हके के माईनों में शक गुजरा था तेरा दमाख खराब हो गया क्या गुस्टे से कहता हमदान उट खड़ा हुआ जिस शक्स से उन्हें सखनफरत थी उसका भाई उसका रिष्टा अपनी भेहन के लिए डाल रहा था जवाद तो क्या बोल रहा है चानता है उस लड़के ने तुझे मारा था जवाद को देखते हमाद में भी हैरास से पूझा कैसा है लड़का सबक की बातों को नजर अंदाज करता है वरोच काते जवाद ने शरारा से कहते हुरिया की नमाखे साफ की थी जवाद तुम अपने सालिकी बात कर ले हो जी अपूजी हमाद और हमदान को चुप रहने का इशारा करते शकी साहाब बजाहे जवाद से पात करते हुरिया को बगार देखने लगे जो हैसन के नाम पर बिलकुल खामोश हो गई थी कुछ दे पहले तक जो चला चला का इशारी से इंकादी थी अब एकदम सिकाया पलट पर शकी साहाब ने जवाद को देखा जो उन्हें देखता वापस से उनके पैदों में आ बैटा था तुम्हें ऐसा क्यूं लगता है वो अपने बेटे का रिष्टा करेंगे तुम्हारी तलाख याफ़ता बेहन से सक्टगी लहजे में पूछे शकी साहब ने एक नज़र अपनी बेटी को देखते तलाख याफ़ता कहते आँखे सक्टी से बंद की थी और वहीं हुरिया ने भी से जुकाते बेदर्दी से अपने लब दांतों ताले कुछ लेते तुम ये तो नहीं सोच रहे हैं हम मतालबर रखेंग गवार लोगों की तना बदले के रिष्टे का बोलो शकी साहब को देखती सफिया बेगम ने अफसोस अपने पोते को देखा था नहीं दादी अबूजी ऐसा नहीं है वो ऐसा नापी को पसंद करता है और कोई अतराद भी नहीं है आपी की टाइवर्स से शकीसाब को मشकूप नज्जरों से तक्री देखकर वो जल्दी से कहता हूरिया को देखने लगा क्यों आपी सच कह रहा हूँ न? हूरिया को देखते है वो जब आप तलब नज्जरों से देखने लगा आपी आज बोल दे, मौका हाथ से जाने ना दे वो ये को खामुश खड़े देकर वो उसके पास आता, उसे समझाने लगा बोले आपी, उसे चुपकर रोज़ा ना तोड़ते देखकर उसके हाथों पर दबाओ देते बोला था जवाद की आँखों में देखती हुलिया ने खुद में होसला बेदा करते, लंबा सांस अपने अंदर खेंचाता पता नहीं अबो जी, वक्त तीन हुरुफ बोलती हुलिया की आवाज भराई थी, हाकिकत यही थी तो पिछले पांस साल से वो खुद भी हैसन से बात नहीं कर सके थी भला क्यों वो एक हुगरू जवान अपने से बड़ी और तला ह्याफता लड़की से शादी करने लगा था क्या तुम हैसन को पिसंद कर दियो अपनी बेटी को देखते शकीज साब ने तश्वीशी नज़रों से उसे देखा जी अबू जन सेकंड खामुशी की नज़र होए थे कि जवाद ने खबगिस अपनी बेहन को देखते हुए कहा और वहीं हुलिया का जुकर सर मजीद चुका था यह सोचकर कि उसके अबू यह जान का उसके बारे में क्या सोचेंगे ठीक है फिर बलाते हैं किसी दिन उन्हें देखते हैं बात करते हैं मस्कुरा कर कहते शकी साब उठे दे वो खुद आएंगे अबू जी आब बस इंतिजार करें एक दो दिन तक शकी साब को इंतिजार करने का कहता वो मस्कुराया था आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो अहसन न अपने फैमली को रिष्टे के लिए भीज देना था अगर को डॉक्टर जिब्रान दिन रात उसे समझा रही थे जो काम काफी हद तक वो कर चुके थे अब जो करना था अहसन ने करना था वो शादी आप से ये करेगा अभी हुदिया के सर पर हाथ रखकर कहता वो मिस्स शकीर और सफिया बेगम को देखता मुस्कुराया था जो अभी तक हैरानगी से सब देख रही थी ममा क्या बात कर सकते हैं तुबहर के वगर सब अपने अपने कमरों में अराम फरमा थे तब ही वो मौकर का फाइदा उठा था बजी या वेगम के कमरे में आया उन्हें जाकते देखकर वो मुधम सा बोला था हाँ आओ ऐसा नहीं क्या हुआ अपनी तजबीर साइट पर डगते मिस्स वासिफ मुस्कुराई थी ममा सीधे मुदे की बात करूँगा जादा वक्त नहीं लूँगा आपका मिस्स वासिफ के दोनों हाथ थामता लबो पर मुस्कुराई हर सजाय बूला था जिस पर वो अजबात में सरह हिला गई थी ममा आप देखे ना जो भी जैसे भी हुआ शायद वो सब ऐसे होना तैथा अब रिश्की शादी खानदान में नहीं होनी थी सो नहीं होई ममा आप तो आपको जबात पसंद भी आ गया है और वो कितना अच्छा भी है हाँ माशाला बहुत अच्छा बच्चा है बस अल्लापाक उसे जल सिहत्याब करते जबात के जिकर पर वजिया बेगम अबसर दस ही होती बोली थी आमीन अमी वो ठीक हो जाएगा लेकिन उसने शर्टे रखी है सरजडी की वजिया बेगम को देखते है अच्छा नहीं से साथ की से बताया क्या कैसी शर्टे है हरान की से गोया होती हूं सीधी होई थी ममा मैं हुर्या को पसंद करता हूं जब आद को पता चल क्या है वजिया बेगम के हाथ पर हाथ रखता वो उन्हें नर्मी से समझाने लगा तो इसमें सरजडी ना करवाने का क्या मतलब नासमझी से उसे देखती है वो गोया हूई मिरी अभी अभी हुर्या से बात हुई है ममा उसकी सरजडी में रिस्क है यह जानकर उसने शकी सरजडी के सामने शर्ट रखी है आइस्टे की से कहते है एसन नानकी आँखों में देखा जहाना समझी कर जहां आबाद था वो कब कुछ भी तो समझ नहीं पा रही थी आफर वो कहना क्या चा रहा था वो समझने से कासर दी तुम साफ साफ बात करो कैसे शर्ट यह लड़का पागल है इसे कम हमें कौन दिर करता है जवाद के फिकर में हरकान वजिया बेगम ने खबगी से कहते करदन जटकी थी क्या शर्ट रखी है उसने एसन को खामुच देकर वो मज़ीद गोया हुई यही के शर्ट साफ मेरी और हुजिया की शादी करवा दें वो नहीं चाहता हूँ सर्जरी के बाद पांस साथ पीछे जाए और अपनी बेहन की शादी का खौईश मन रहे और लोग चाते हैं कि जबाद और ब्रिश के निकाह पार्टी में हमारा भी निकाह करवा दिया जाए वर जी अब एकम को देखते एसन ने उन्हें की सांस में बता दिया था शर्ट साप मान गए? हाँ ममा, अब आप मान जाएं हम अपनी बेटी भी तो दे रहे हैं बहार कि आप बहू नहीं ला सकते हैं तो वो लोग भी इंसान और सबसे बड़के मुसल्मान ममा हरांगी से देखती है एसन को बहुत देखने नंगे जो उन्हें दर्स दे रहा था मा जी नहीं मानेंगी कभी भी एसन परिशानी से कहती ही मिसिस वासफ ने अपने हाथ चुड़ाए दे ममा दादी को मैं मना लूँगा क्या आप अपने बेटे के खुशी के लिए अपनी सासे चुपा नहीं सकती अब रिश्का निका भी तो हमने चुपाया है सबसे हम एन वक्पा उन्हें बताएंगे मा को परिशान होते देखकर वो लब तपाता संजित की से गोया हुआ था एसन ममा प्लीज मज़िद लेट ना करें प्लीज अब आप रिश्टा ले जाएं वज्या बेगम के हैरांगी से कुली आँखों में देखता वो मुस्कुराया था हाँ मैं भाई से बात करती हूँ उसे बेसबर होते देखकर वो सोचने बढ़े थी ममा जितनी जल्दी हम रिश्टा लेकर जाएंगे उतनी जल्दी जवाद सरजरी करवा देगा जवाद के कहे मिसिस वासिफ के कंसर्ण से बाकर एसन नहीं जिताया था जल्दी तो करना पड़ेगी यवना जवाद सरजरी नहीं करवाएगा पुर सोच अंदास में कहती वज्या वेगम को अभी भी जवाद के फिकर सदाई थी अच्छा जी जवाद के फिकर है मेरी नहीं मा को देखता वो मस्नों खबकी से कहता मुस्कुराया हाँ मुझे जवाद के फिकर है एसन जवाद के साथ मेरी बेटी का नसीफ जुड़ा है पर प्यारे तो तुम भी हो एसन के सर पर प्यार करती मुसिल जवासफ ने फिकरमंदी से कहा हाँ वो नसी जो जबदस्ती का है ममा अब इस जवास से शादे नहीं करना चाहती और मैं अपनी बेहन के साथ हूँ लंबा सांस खेच कर कहता हूँ वजिया वेडम को देखने रखा जो उसकी बाता परिशान होई थी रेमोट दो चाचू चेनल चेंज करते जवाद पर जबटा मार था आहाच चलाया था अब पर दपा हो जा मार खायेगा क्या आज पाकिसान और इंडिया का मैश था जिसके लिए जवाद ने दो दिन पहरी अपने आज के सारे मजीद डन किये थे और खासा आप आज शट्टे के थी मगर सुबा से शाम के छे बजने को आये थे और बच्चों के कार्टूं खतम होने का नाम ने ले रहे थे संडे के दिनों ने बस एक ही काम होता था खाना तर पड़ी मुश्किल से डाइनिंग टे डायटिंग पर खाते थे लेकिन आज वो तो टीवी के सामने से हिलता तक नहीं था वहीं बैटर सानम खाना खिलाती थी जिस वरे से वह काफे जित्य और हड़्दर्म हो गया था बिल्कल मा पर जा रहा है आहाद बाप से भी कुछ सीक ले गुत्तम गुत्ता होते जवाद ने उसे देखते अफसोस से कहा अब तो आहाद के रहाद पैर भूलने लगे थे वो अपने चाच्चों का मगाबला नहीं कर सकता था और वहीं जवाद उसे हाद देखकर से चड़ा गया था चलो भाई जिसको मैस देखना है वो मैस देखे नहीं को अपने कमले में जाओ बाकि सब भतीचे भतीची को मुझ लटकाया देखकर वो बिलन आवाज में कहता स्पोर्ट चेनल लगा चला गया था मैं अभी ममा को बढ़ा लूँगा जवाद को घुरते आहद ने और घुस्ते से उस पर जपटा मारा था जोईशे बरवख पकरते जवाद ने अपने मुगा हशार होने से खुद को बचाया था अब मैं निकल तेरी माँ को और तुझे तोनों को देख लूँगा मैं दोनों हाथ पकरते जवाद ने आहद को पिन तरफ खूटे देखके उसे ठोहुका मारते कहा ममा, चाचो रिमोट नहीं दे रहे काफे देर से जवाद कर टीवी लाउंच में रिमोट के लिए लड़ते जवाद से हारते आहद ने ट्राइंग रूम में बैठी अनम को बुलाते चीख मारे थी और वहीं जवाद ने उसके चलाने पर नाक से मक्की उड़ाई थी क्या हो गया आहद? तड़ब कर टीवी लाउंच में आती अनम जारों खतार होते अनम को देकर गोया हुई ममा, ममा चाचु रिमोट नहीं दे रहा है मुझे, काटून देखने है अनम के गले से लगते अहद ने उसे बताया अच्छा चुप हो जाओ गूर कर बेन्यास बैठे जवाद को देथी अनम ने उसे चुप करवाया था ममा चाचु ने मारा मुझे अनम को ना लड़ते देकर आहद ने अब जूट का साहरा रा दियता और वहीं जवाद हसा था कहा मारा मेरे बच्चे को? अहद का कहना था कि वो उसे परिशानी से गोया हुई अनूस मेरे बेटे को हाथ कैसे लगाया तूने? जवाद से लड़ने का जो बड़े दिन बात हाथ लगाता और वहीं आलिया ने अपनी ममा को हैरत से देखा जो अपने बेटे के जूट पर यकिन करती फॉरण से लड़ने लगी थी लो जी हो गई शुरूँ आप फिर से भाबी जी उसे से रिमोट पैन की पॉकेट में रखता हूँ अफसोस से बोला था तेरे हाथ नहीं तूटे जवाद? इस क्रिक्ट के पीछे तूने मेरे बच्चे को मारा? पाकिस्तान तो कौन सा जीत जाना है? हारे गई जिसके तेरे जैसे देखने वारे हों कभी जीत नहीं सकता उसे रिमोट पैन की पॉकेट में रखते देखका अनम के दन बदन में आग लगी थी तब ही वो पाकिस्तान तीम के हारने के दूआ करती जवाद को कोशने लगे ओओ अब तो पक्का पाकिस्तान हार जाएगा आपके जबान चो काली है पाकिस्तान के आनने का सुनगा जवाद ने घुर का अनम को देखा ये फिर से शुर होगा अमी जी अमा अनम और जवाद को चुहे बिली की तना जबानी जंग करते देख मरवा ने माता फीटा था लडने दो तोनों को आदा थे लडने की अनम शादी के पहरे दिन से लड़ रही है से हम तो उनके लड़ाई खतम करवा करवा का ठक गए हैं अब मरवा को जड़कने का कहती सफिय बेगम न अफसोर सके घरधन मारते कहा जिस पर साहरा बेगम ने भी अजबात में सरहिलात हैं उनका साहत दिया बापर को अपने काम मंकण हो गई जिस दिन से वो अब्रिश को देखकर आई थी तब से वो सफिया बेकम अपने नई बहू के लिए दुबटा कढ़ाई करने में लगी हुई थी जो काफी हाद तक तयार हो गया था बस इसे फैंसी टच अप देने के लिए उन्होंने मर्वा को भी अपने साथ लगा लिया था पकवाज बनकर रिमोट वापस करें मुझे जवाद उतको काली जबान कहते जवाद के संत पर थी अनम ने उससे रिमोट चीना चाहा जब उस अपने संत बढ़ते देखकर वो काउच से चलांग लगा था उसकी पाउच से दूर हुआ था पिल्कल माँ पे गया है जूटा ड्रामे पास पहरे नहीं मारा था अब खा मार बत्तमीस जवाद को देखते आहद ने मुझ उड़ा दे कहकर लगाया जिस पर वो आँखे छोटी करके उसे देखते उसके सर पर चपत लगाई थी जिस पर आँच छट फाड़ कर रोने लगा उसे सगालियां देती पाउं से जूटी निकाल दी अनम ने जवाद की सिंत उचा ली जो ठीक निशाना ना लगने पर आहद के सर पर चा लगे थी ममा हाई ला मेरा बच्चा आहद को भी शानी मसलते देखकर वो उसके सिंत पड़े थी हुई हुई निकाल दिया पहला हुआ एक तरफ अनम जौाद की तरफ बढ़ीती हुए जवाद ने एलेडी पर चलती मैच का एक उवर गज़र जानने पर सद्में से निढाल होते अनम को घुस्टे से देखा था कंदी शकर का खुद की तो कोई अकात नहीं है आप की तरह जबान नहीं उससे जगाती अनम की बाद बीच में कारदा वो फकर से कहता कॉलर सेट कर गया था अबल रोज से मेरी जिन्दगी का जाब बना हुआ है पहले मेरा दुश्मन था अब मेरे बच्चों का दुश्मन बन गया मेरे तो खुश्मन सकुन सब का गया क्या मेरे बच्चे को भी खाएगा तू गर्दन अकडा कर कहते जबाद को खुष़न नज्जोस से गॐरती अनमनों से नचाने क्या क्या कहा था हद धै मारो खो अपने बच्चे को वसोवार को और रही खुश्यां खाने के बाद तो भाबी वह आपने मेरी खाई हैं बुदे साथ साल अनम करचीश का जम्यदार खुद को ठराते देकर वह हसा दा अपनी बेटी से पुछे जिसने मारा है इसे हाँ ममा चाचु ने नहीं मारा जवाद का कहना था कि आदिया ने फौरान कहा चुपकर चाचु की चम्ची मुझे क्या नहीं पता तेरा मेरे बदले मेरे बच्चों से लेता है तू गुसर से आलिया को डपटती अनम ने जवाद को देख ले दुस्से चपपल उतारते के समते उचा रही थी अपने बचाओं के लिए बलबग जुपता अनम का निशाना चुपने पर बुलंद बांक कहका लगाता हसा था और लाउंज के में गेट पर खड़ी शा फैमली जो पीछले दस मिर से उन दोनों को की गोहर अफशानी सुन रही थी चपपल पाउं में आकर गिनने से हवास में लोटी थी मैंने सिर्फ जबान चलाने की इजाज़त दी भावी हाथ चला बरदाश नहीं करूंगा इंगी शातर टाता हुए एकदम अचानक से सर्द सपार्ट लहचे में बुला था क्या करेगा नहीं तो पीछे खड़े दफोस को देखती अनम पल भर को रुके थी मगर जल्दी अपने जौन में लोटती वो तनफ़ से मुस्कराई थी मैं कुछ नहीं करूंगा भावी को पीछे लगा दूँगा पर सच में सुकून खतम हो जाएगा तो नहीं जाड़ कर कहता वो मुस्कुराया जानता था उसके एक कहने पर उसका भावी से सीधा कर सकता था अजीब बात है भावी के नाम से हवाईया उर जाती है और आज हस रही है कौन है पीछे किसे देख के हस रही है अनम को जवाब में खामुशी से मस्कुराते देकर वो दिल में सोचता पीछे मुड़ाता जब सामने प्रेश फूरो का गुल्दसा धामे कड़ी मिस्स वासिफ समेथ उनके भावी भावी को कड़े देका जवाद ने तब तांतों तले दपाई थे जा जा डर्दी नहीं मैं तेरे भाई से और तुस से उसके सुस्राल के सामने जवाद की इजद अवजाई करवाने के चक्कर में अनमने और तेस्स बोलना शुरूर किया जिस पर वो लब दबाते एक नजर पीछे मुड़का देखता खब सता साम के सम्त बढ़ाता कॉलर सेट करता वो बालो में हाथ डालता खफ मिटाने की कोशिश करता अदब से जुक का सलाम करिया जिस पर बहुर उससे देखते मिस्स वासिफ ने उसके जुके सरे पर हाथ रखा था आये प्लीस अंदर अमी जी अमा जी देखें कौन आया है उन्हें अंदर आने का कहता वो अपने काम में मस्दूर साइरा बेकमा और सफिया बेकम का पुकार कहता वहीं शाफ एंडीक को एक और धचका लगाता इतने शोरों गुल्मी वो कैसे इतनी पुर्सकून अंदाज में काम कर रही थी ये सोचकरी मिस्स अफ़ान का सर चकराया था वो तो काम करते वो अपने बच्चे को बोलने तक नहीं देती थी हद्टा के चेखना चलाना अरे आप कैसे आना हुआ सामने खड़ी अपनी नई संधन को देती साहरा बेकम बादजों खोलती उनके संध बड़ी थी कैसी हैं आप पीस बैठे ना सबसे खुश इस टूबी से मिलती सफिया बेकम साहरा बेकम ने उन्हें बैठने का काहा था और वहीं सब बच्चे वहां से चलते बने थे सबाए आहाद के जो अपनी मुम्मा का हाथ पकड़ी हुए था मरवा बेटा जो मुलाज़ों को चाह पाने का कहो जी अमी अससलाम अलेकुम मरवा को कहती साहरा बेकम ने अपनी बड़ी बहु को देखा जो अभी अभी तक जवाद को गोसे से नहा रही थी साहरा बेगम के देखने पर मरवा बतन सलाम करती आहत को लिया अपने कमले के समत पड़ी थी कैसे शरीब बन गया भावी अब और कैसे ओर्टों के तरह लाड़ा था अपनी बड़ी भावी से कहें पहीं से भी तो बिमार नहीं लग रहा साहरा बेगम के साथ कड़े जवाद के जुके सर को देखती मिसस अपान अपनी चिठान के कान में सरकोशी की थी जिस पर मिसस इमरान ने भी हैरा से जवाद को देखा जो देखने में काफी संजीता कम को लगता था मगर जो कुछ उन्होंने कुछ देर पहले देखा था वो उससे बिलकुल अलग था आप लोग कब आया बताया नहीं हर एक को हरान को नजरों से जबाद को तक्तर देका जफिया वेकम ने नरम से मुस्कराइट लबोपे से जाते पूछा दस मिन पहले जब आपका घर चुड़िया घर बना हुआ था इससे पहले के वज़िया वेकम या कोई और कुछ कहता मिस्स अफ़ान जदाते लहचे में कहते जबाद को देखा डिसकरसर शर्मिंदिगी से मजीद जुका था हाँ बच्चे हैं न क्या करें मिस्स अफ़ान की तर्मस पर साहरा बेकम न खबी से जबाद को देखा हाई अल्ला बच्चे तो न कहें आउंटी हमारे तो बच्चे भी ऐसे नहीं लड़ते साहरा बेकम की बात पर दोनों कानों को हाथ लगाती मिस्स अफ़ान ने मजीद कहा जिस पर मिस्स वासिफ ने उसे खामुश होने का इशारा किया दस मिनट पहले आये थे हमें बता कर आना चाहिए था माज़द हलका सा मस्कराती मिस्स वासिफ ने चबाद को देखा वहीं चबाद बाहर जाने का सोचता भी जाने लगा था कि मिस्स वासिप की आवास पर रुका हैरान परिशान तो वो खुद भी थी वो जो समझें घर में परिशानी का महार होगा सब जवाद की तवियत की वज़े सब सुड़ता होंगे मगर जो कुछ उन्होंने यहां आगा देखा था उसके बाद उन्हें यकीन ही नहीं और आगा जो कुछ अबरिशंयां उन्हें बताया था वो सब सच भी था या विकर मजाग था क्याँ के जसाना से जवाद अपनी भावी से लगा था वो कहीं से भी तो बिमार नहीं लगा था जैसे वो अपनी भावी का मताग उड़ा था कहके लगा रहा था वो तो उने भीकुल हशाज बशाज नतराया था जवाद बिटा जी अंटी मिस्स वासिप के बुलाने पर वो उनके सम्त मुड़ा था अब कैसी तब्यात है आपकी उसे शर्मिंदा होते देखकर मिस्स वासिप को अच्छा नहीं लगा था तब ही वो मुस्कुरा कर गोया है अल्हम्दुल्ला अंटी सर उठाकर उन्हें देखता हूँ अलका सा मुस्कुराया मुझे पता चला बृस से कि सरजरी का बोल रहा है और आप आज छुटी पर है तो मिलने चलिया आए आपसे और आप जा रहे है जवाज को देखती वो परिशानी से गोया हुई थी क्या कहरें डॉक्टर्स मिस्स वासिप के बाद शुरू करने के देए थी अफ़ान साहब ने भी फिकरमंदी से पुछा इंटर्नल चोट आई और जादर कुछ नहीं जखम देने वालों को मरहम डखते और अपने दे परिशान होते देखकर वो हलका सा मस्कुराया था आप भी परिशान होंगी ना अरे मैं क्यों परिशान होने लगे मेरा बेटा शेर है ऐसे हो जाएगी सरजड़ी छोटी सी तो है कौन से बड़ी बात है अभी मिस्स वासिप की बात पूरी भी नहीं होए थी कि साहरा बेगम ने चुटकी बजा दे मजबूत लहचे में कहा था और मिस्स वासिप ने ताज़ब सा होने देखा था वो तो दो दिन से उसकी तब्यत का सुनका सो नहीं पाई थी और एक तरफ साहरा बेगम थी जो नहीं कोई बड़ी बात नहीं लगी थी हद दयार रुकर तो ऐसे बैठा है किट शिट में जैसे पता हूँ हम आने वाले हैं साहरा बेगम से बात हो मस्रूब मिस्स इवरान के कांगे करीब सर्गोशी करती मिस्स अफ़ान ने जवाद को उपर से नीचे तक देखते उसका जाज़सा लेते तनाफुर से कहा था और वहीं उनकी सर्गोशी सुनते जवाद ने सर्द सुरूख आँकों से उने देखा बिल्कुल अनम भावी जैसी हैं घर में फसाद बर्पा करके रखती होंगी जवाद के देखने पर उसकी वैशा जदा सुरूख रंग आँकों से डड़ती वह लब तांतों तले दपा गई जिस पर जवाद उने खामुश होते देखकर दिल में सोचता मस्कुराया था ब्लेक ट्राॉजर पर हाफ लीज ब्लेक ही शिर्ट पहने होई था जिससे उसे कसरती बाजो नुमाया हो रहे थे पाल जिने वो पिशाने पर बिखरे होई था थोड़ दिर पहली वो शावर लेकर मैश देखने के लिए नीच जाया था अगर जो कुछ उसके साथ आज हुआ था विचारा जी भरकर अपने किरकर देखने के खियार पर पच्छा रहा था इस पर मिस्स अफ़ान का उसे बार बार टीस करना जब उसकी वैदार से बाहर हो रहा था उसने मिस्स अफ़ान और अरम में कोई खास फरक नहीं लगा था जी तो जनाब अब तक रे सिफ इतना ही कैसे लगी अबिसोर्ट कमेंट सेक्शन में अपनी राइक आज़ार ज़रूर कीज़ेगा जो मिलते हैं आप से अबिसोर्ट के साथ अब तक रे इजास्थ दीजे चैनल पे ना है तो सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे अलाफिस